गुड इवनिंग एवरिवन लास्ट वीडियो को पसंद करने के लिए दिल से धन्यवाद अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो उपर दिये हुए लिंक के थू जाकर वीडियो देख सकते हैं आज के वीडियो में शेर करेंगे आपके साथ कुछ सुनी सुनाई और कुछ अंसुनी बातें सूला वाइन यार्ट के बारे में वीडियो एंड तक जरूर देखें और लाइक और शेर करने में कंजूसी ना करें मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं Everon Beans जब भी सूला वाइन यार्ट का नाम आता है तो हमें एक खुबसूरत हॉलिडे डेस्टिनेशन दिखता है जहां हम तरह तरह की वाइन का लुप्त उठा रहे होते हैं और हो भी क्यों ना पूरे इंडिया का सबसे बड़ा 3000 एकर्स में फैला हुआ सूला वाइन यार्ट जिसे नापा वैली ओफ इंडिया भी कहा जाता है अपने आप में एक लुभावना अनुभव है नासिक में राजीव सामन का नाम शायद आपने सुना होगा और अगर नहीं सुना है तो आपको बता दे he is the founder and CEO of सूला वाइन यार्ट who manages it so wonderfully that its name exists in top list सूला की बात हो रही है तो थोड़ी बात वाइन्स के बारे में भी करही लेते हैं यहां आपको almost काफी प्रकार की वाइन्स experience करने मिलेगी इसके अनेक subdivisions है mainly wines का type इन types के आसपास ही होता है जो है white wine, rose wine, desert wine, red wine और sparkling wine मेरा personal suggestion है कि अगर आपको जगे के पूरे मजे लेने हैं तो February would be the best option क्योंकि उसी समय आप stomping भी कर पाएंगे wine yards के बीच camping भी कर पाएंगे और साथ ही सूला फेस्ट music concert का भी लुप्त उठा पाएंगे आज सूला wine yards का annual turnover है 500 करोज पर ये कहानी शुरू होती है scratch से जब मिस्टर राजीव abroad में job करने के बाद इंडिया लॉटे और उन्हें ये समझ में आया कि नासिक का climate wine grapes के लिए best suitable होगा बिना रुके he made up his mind और जाकर मिले कैलिफोनिया में carry damp ski से जिनका wine बनाने में कोई जबाब नहीं था दोनों ने मिलके 1997 में plantation चालू किया और उस perfect dedication और skill के combination से आज हम सूला wine yards को अच्छी तरह जानते हैं यहाँ पहुचने के लिए आपको नासिक station से 25 किलोमीटर की दूरी तैकरनी होगी जो कि आप cap की मदद से या auto की मदद से पूरी कर सकते हैं wine yards के अलावा आप नासिक के historical temples और caves जैसे सब्ट शिंगी माता टेंपल और पांडविलिनी caves भी explore कर सकते हैं इसके साथ वीडियो करते हैं wind up कमेंट करके हमें जरूर बताइए कि इन में से कौन सी बातें आपको interesting लगी और क्यों और ऐसे ही interesting facts, travel videos और motor vlogs के लिए अभी subscribe करके bell icon जरूर प्रेस करें